हेलो एवरीवन, आज हम लोग सीखने वाले हैं test of divisibility by 13। आपको मैं बता दूं कि पिछले वीडियो में मैंने test of divisibility by 7 मैंने बताया है। अगर आप अभी तक वो वीडियो नहीं देखे हैं, आपको वहाँ पर लिंक मिलेगा, आप डिस्क्रिप्शन में जाकर भी लिंक देख सकते हैं और आई बटन में भी मैं लिंक दे दूंगा, वहाँ से भी आप फुल वीडियो को देख सकते हैं। ठीक है, तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं test of divisibility by 13। Test of divisibility by 13 का आपका पहले आपको रूल सीखना है, उसका डिफिनेशन को समझना है, कॉन्सेप्ट को समझना है, उसके बाद ही आपका कैलकुलेशन जो है वो फास्ट हो सकेगा और कुछ ही सेकंड में उसका आंसर देने के आप लायक हो सकते हैं। तो आपका test of divisibility by 13 है कि unit digit of any number multiply by 4, this is the most important ये लाइन है आपका, and add in the remaining parts of the number. एकदम सिंपल मैं एक तरीका आपको इसको क्या करना है उसके लिए, जैसा कि इस कॉन्सेप्ट में कहा गया है कि जो यूनिट डिजिट होगा, यहाँ पर देखिए यूनिट डिजिट मेरा कितना है, 9 है। ठीक है, इस यूनिट डिजिट्स को आप मल्टीप्लाई कीजिए बाय 4 से, इसको 4 से आप मल्टीप्लाई कर दीजिए तो आपको कितना हो जाएगा, नाइन फोर या थर्टी सिक्स आ गया। ठीक है, और उसके बाद क्या करना है, and add in remaining parts of the number. जो भी आपके नंबर्स के रिमेनिंग पार्ट्स है 3 6 9 2 3, इसमें आप इसको ऐड कर लीजिए। ठीक है, आपको क्या करना है, इसको ऐड कर लेना है। तो यहाँ पर मैं ऐड कर लेता हूँ, तो ऐड करने से मुझे मिला 6 और 3 9 3 और 2 5 9 6 3। ठीक है, ये तो फिर आपका नंबर्स बड़ा हो गया। ठीक है, और आपको 13 से डिविजिबल, अ, है या नहीं है इसको पता करने में आपको थोड़ा सा मुश्किल होगा। अगेन आप इस काम को रिपीटली कंटिन्यूअस करते जाइए, फिर अगेन 4 से मल्टीप्लाई कर दीजिए, फिर अगेन आपका कितना मिलेगा, नाइन फोर जा आपको 36 मिलेगा। ठीक है, नाइन फोर जा थर्टी सिक्स मिला आपको। इस 36 को अगेन आप यहाँ पर ऐड कर लीजिए तो आपको मिलेगा 6 और 5 11, 9 1 3 13 कैरी 1 6 7 एंड यहाँ 3 हो गया। ठीक है, अब यहाँ पर क्या करना है, फिर भी अभी अभी आप जो है वो आपको बड़ा लगेगा 13 से आपका डिविजिबल है या नहीं है आपको पता करने में। अगेन आप अगेन क्या कर लीजिए, 4 से मल्टीप्लाई कर लीजिए तो ये आपका 4 हो गया। अगेन इसको ऐड कर लीजिए तो आप 4 से ऐड करने से आपको मिलेगा 4 3 7 7 3। अगेन आप रिपीटली करते जाइए, आप सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, अगेन 28 से ऐड कर लीजिए, 15 कैरी 1 3 2 5 1 3 2 5 1 6, और ये आपका 13 से डिविजिबल है, 13 5 जा 65। ठीक है ना, तो इस तरह से आप बहुत ही फास्ट आपका कैलकुलेशन हो जाएगा अगर आप इसको प्रैक्टिस करते हैं तो।
अब नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर है two seven two five six three two, ये 13 से आपको डिविजिबल है या नहीं है आपको पता करना है। तो फिर आप इसको कैसे कीजिएगा, फिर इसको आप यहाँ पर रिपीट कीजिए, 4 से मल्टीप्लाई कर लीजिए तो 4 टू जा आपका 8 आ गया, 8 से यहाँ पर ऐड कर लीजिए, ठीक है, 8 और 3 11, 6 1 7, 5 2 7 2, अगेन 4 से मल्टीप्लाई कीजिए तो यहाँ आपका 4 आएगा, 4 यहाँ ऐड कर लीजिए, 7 और 4 11, 5 1 6 2 7 2, अगेन 4 से फिर 4 आएगा, 4 से ऐड कर लीजिए, 6 4 10, 2 1 3 7 2, अगेन 4 से मल्टीप्लाई कीजिए तो 0 आएगा, तो आपका सेम टू सेम ही है, ये तो आपका सेवन टू सेम रहेगा, ठीक है। तो 2 7 3 अगेन 4 से मल्टीप्लाई कर दीजिए, 4 3 जा 12, 12 ऐड कर लीजिए, 7 और 2 9, 2 1 3, और आपका ये 13 से डिविजिबल हो जाएगा, 13 3 जा आपका कितना हो जाएगा 39, ठीक है। तो ये आपका 13 से डिविजिबल है।